आज जो है हम लोग photochemistry and solid state subject का एक टॉपिक डिस्कस करेंगे, जो कि है टॉपिक का नाम देखें तो वो है Quantum Yield. और Quantum Yield के अंतर्गत जो है हम लोग क्या क्या डिस्कस करेंगे उसको जो है हम इस सिनॉप्सिस के माध्यम से देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जो है इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे, उसके बाद उसका determination of a Quantum Yield, Quantum Yield का डिटर्मिनेशन कैसे किया जाता है इसके बारे में देखेंगे। उसके बाद देखेंगे reasons for a low Quantum Yield, मतलब ये कि, अ, लो Quantum Yield प्राप्त होने का जो कारण क्या है उसको देखेंगे। उसके बाद देखेंगे reasons for a high Quantum Yield, high Quantum Yield जो है वो कैसे प्राप्त होगा उसको, लो Quantum Yield और हाई Quantum Yield किस बेसिस पे प्राप्त होता है इसके बारे में स्टडी करेंगे। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग Quantum Yield of a photochemical reaction. Photochemical reaction के लिए हम लोग किस प्रकार से Quantum Yield जो है वो निकालेंगे या कैसे प्राप्त होता है इसके बारे में देखेंगे। एट लास्ट देखेंगे हम लोग measurement of a Quantum Yield, measurement कैसे किया जाता है Quantum Yield का उसको देखेंगे। Then reference को डिस्कस करेंगे कि यह किस किस बुक में जो है हम इसके लिए स्टडी के लिए प्रीफर कर सकते हैं। एक एक करके हम लोग डिस्कस करते चलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में हम देखते हैं तो इसमें बताते हैं कि the law of a photochemical equivalence is restricted to a primary photochemical process. ये जो फोटोकेमिकल इक्विवेलेंस जो होता है वह, अ, प्राइमरी फोटोकेमिकल प्रोसेस को रिस्ट्रिक्टेड करता है। Each reacting species excited by the absorption of a radiation get chemical transformation. और इसमें देखें तो प्रत्येक जो रिएक्टिंग स्पेसीज होते हैं वो, अ, एब्जॉर्प्शन, रेडिएशन का एब्जॉर्प्शन करते हैं और एब्जॉर्प्शन करके वह एक्साइटेड होंगे और एक्साइटेड हो करके वह केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन देते हैं। And formed a product, product produce on a further reaction. और क्या करते हैं तो रिएक्शन में जो है वे जो फर्दर रिएक्शन जो होते रहता है उसमें जो है प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। आगे देखें इन सच केस, कुछ केस में देखें this will be one ratio one relationship between the number of quantas absorbed and the numbers of reacting molecules. कुछ जो एग्जांपल देखें या कुछ जो केस देखें तो उसमें हम देखते हैं कि जो, अ, क्वांटा एब्जॉर्ब जो होता है और जो प्रोडक्ट, अ, रिएक्टिंग मॉलिक्यूल जो होते हैं उनके बीच का जो रेशियो होता है वह वन रेशियो वन में होता है। मतलब क्या होता है तो रिएक्टिंग जो मॉलिक्यूल्स होंगे उनका, अ, एक, एक मॉलिक्यूल रहेगा और एक क्वांटा जो है जनरली इसके लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए इसको हम लोग जो है वन रेशियो वन के में, सच केस में रिलेशन जो है देखने को मिलता है, ऐसा इसमें बताया गया है। आगे देखें, but practice most of the photochemical reaction undergoes a secondary photochemical reaction. But कुछ जो फोटोकेमिकल रिएक्शन होते हैं वे जो हैं सेकेंडरी फोटोकेमिकल रिएक्शन के माध्यम से संपन्न होते हैं। इसमें that is बोलता है photochemically activated species are product molecules initiates a series of a chemical transformation. तो इसमें क्या होता है, तो इसमें जो है फोटोकेमिकली एक्टिवेटेड जो स्पेसीज होते हैं या फिर जो प्रोडक्ट मॉलिक्यूल्स होते हैं, ये क्या करते हैं, तो इसका एक सीरीज़ जो है केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए एक सीरीज़ जो है इनिशिएट हो जाता है। इसी में आगे देखें तो बोलता है कि while in a some case, कुछ केस में देखें तो photochemically activated species undergoes a deactivation. और कुछ केस में देखें तो जो फोटोकेमिकली जो एक्टिवेटेड स्पेसीज होते हैं वे डीएक्टिवेशन के प्रोसेस में फॉलो होते हैं। मतलब क्या है इसका, तो इसका कहने का मतलब है कि कुछ रिएक्शन में जो है फोटोकेमिकली एक्टिवेटेड होंगे या आ, कहने का मतलब है कि फोटोकेमिकली एक्टिवेटेड स्पेसीज जो है वह इनिशिएट करते हैं केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन को। लेकिन कुछ केस में देखें तो कुछ केस में बताया जाता है कि जो जो फोटोकेमिकली एक्टिवेटेड जो स्पेसीज होते हैं वे जो हैं उस केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन के अंतर्गत जो है डीएक्टिवेट हो जाते हैं। तो ये दोनों प्रोसेस जो है इसमें हो सकता है, मतलब दोनों इसी को ही हम बोलते हैं secondary transformation, sorry secondary photochemical reaction के नाम से इसको जाना जाता है। आगे देखें, they lose their energy in the form of a heat or radiation. अब इसमें क्या होता है, तो जो फोटोकेमिकली एक्टिवेटेड स्पीसीज होते हैं जो कि डीएक्टिवेट होते हैं, तो वो क्या करते हैं, तो वो एनर्जी लॉस करते हैं और यह जो एनर्जी लॉस करते हैं वह या तो हीट के फॉर्म में होगा या तो रेडिएशन के फॉर्म में जो है ये अपना एनर्जी जो है वो लॉस करके डीएक्टिवेट होते हैं। अंडर गो सच कंडीशन, कुछ कंडीशन में देखें there will be no more one ratio one relationship between the number of quanta absorbed and the product molecules. और कुछ कंडीशन में, कुछ कंडीशन जो है ऐसे भी होते हैं जिसमें जो है हमको ये जो पहला कंडीशन हम लोग बताए वन रेशियो वन का रिएक्टिंग मॉलिक्यूल और एब्जॉर्ब क्वांटा के बीच में होता है, यह यह कुछ कंडीशन में जो है फॉलो नहीं होता है। मतलब वन रेशियो वन का रिलेशनशिप जो है उसमें देखने को नहीं मिलता है कुछ कंडीशन में। तो उसी चीज़ को बोल रहा है कि वन रेशियो वन के जो क्वांटा एब्जॉर्ब है और प्रोडक्ट मॉलिक्यूल्स है उनके बीच में वन रेशियो वन का रेशियो जो है वो प्राप्त नहीं होता है।
Then आगे देखते हैं, the deviation from a chemical equivalences described by the idea of a quantum yield or a quantum efficiency. और इसमें देखें तो इसी को ही जो वन रेशियो वन में प्राप्त हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसको फोटो फोटोकेमिकल इक्विवेलेंस के बेसिस पे डिस्क्राइब जब हम करते हैं तो इसी आइडिया को ही हम क्या बोलते हैं, तो इसी आइडिया को ही हम Quantum Yield बोलते हैं या फिर क्वांटम एफिशिएंसी कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं इसमें आगे, तो Quantum Yield का अगर परिभाषा देखें हम तो Quantum Yield का परिभाषा हम इस प्रकार से बता सकते हैं। It is, इसका डेफिनेशन है, it is the number of molecules undergoing chemic undergoing chemical transformation per quantum of suitable radiation absorbed. तो इसका जो परिभाषा है उसको हम बता सकते हैं कि number of molecules undergoes chemical transformation, मतलब पर क्वांटा के बेसिस पर जो सूटेबल रेडिएशन एब्जॉर्ब होता है, पर क्वांटा के बेसिस पर सूटेबल एब्जॉर्प्शन जो एब्जॉर्ब हो, एब्जॉर्ब रेडिएशन जो है वो एब्जॉर्ब होता है, वह क्या करता है तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल या कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल को केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन करता है, यही हमारा Quantum Yield कहलाता है, जिसको काई से दिखा, फाई से दिखाते हैं। ये जो है हमारा फाई होता है, ठीक है। फाई से Quantum Yield या क्वांटम एफिशिएंसी को एक्सप्लेन करते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है कि पर क्वांटम, पर क्वांटम के बेसिस पर किसी सूटेबल रेडिएशन को जब अ, कितने मॉलिक्यूल्स जो हैं वो एब्जॉर्ब करके केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन देंगे, वही उसका Quantum Yield कहलाता है, जिसे हम लोग फाई से दिखाते हैं। तो यही चीज़ मैथमेटिकली रूप से हम ऐसा दिखा सकते हैं। क्या दिखा सकते हैं, तो ये है phi is is equal to number of molecules reacting in given time, मतलब दिए हुए टाइम में जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स है, numbers of reacting molecules divided by number of quantum absorbed in a same time. उसी टाइम पर कितना क्वांटा एब्जॉर्ब हुआ है, कितने रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स जो है उस टाइम पे भाग लिए हैं, इसका जो रेशियो है, यही रेशियो Quantum Yield कहलाता है। तो पहला मैथमेटिकली इक्वेशन के रूप में हम लोग इस प्रकार से इसको बता सकते हैं। दूसरा जो है इसके लिए बता सकते हैं phi is is equal to number of mole reacting in a giving time. मतलब क्या है, तो इसमें बताया जाता है कि phi is is equal to बोल रहा है कि जो दिया हुआ टाइम है उसमें कितने मोल्स के रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स पार्टिसिपेट किए हैं divided by number of Einstein absorbed in the same time. उसी टाइम पर कितने आइंस्टीन, देखें क्वांटा जो है अब उसको आइंस्टीन यूनिट में लेकर के इसको बताया गया है, क्योंकि मोल्स, मोल्स है और मोल के बेसिस पे बताया जा रहा है, तो मोल के बेसिस पे है इसलिए इसको आइंस्टीन में बताया जा रहा है क्वांटा को। तो इसमें बोल सकते हैं कि नंबर ऑफ जो नंबर ऑफ मोल्स रिएक्टिंग जो मॉलिक्यूल्स है जो जितने टाइम में दिया गया है उसके डिवाइड में नंबर ऑफ आइंस्टीन एब्जॉर्ब को डिवाइड कर देंगे, तब हमको जो है यहाँ से Quantum Yield जो है वो प्राप्त हो जाता है। ठीक है, तो दूसरा, दूसरा रिलेशन हम इस बेसिस पे बता सकते हैं Quantum Yield क्या होता है इस चीज़ को। अगला देखते हैं हम लोग, तो phi is also equal to, तीसरा टाइप का यह मैथमेटिकली जो इक्वेशन है वो rate of chemical reaction divided by number of Einstein absorb. तो क्या कर सकते हैं, केमिकल रिएक्शन है तो उसका rate divided by number of Einstein absorb का रेशियो अगर निकाल लेते हैं या उसको डिवाइड कर देते हैं, तब हमको जो है यहाँ से Quantum Yield या फिर फाई या क्वांटम इफिशियंसी जो है वो प्राप्त हो जाता है। तो यह तीन जो इक्वेशन है, मैथमेटिकली इक्वेशन है, इन तीनों के द्वारा जो है हम लोग क्या करते हैं तो फाई का डिटर्मिनेशन करते हैं। अब फाई जो है वह Quantum Yield होता है या फिर क्वांटम इफिशियंसी होता है। आगे देखें तो आगे इसमें बताता है कि one Einstein is also equal to one mole of quanta of radiation. मतलब रेडिएशन के एक मोल क्वांटा को हम एक आइंस्टीन के बराबर लेकर के चलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे वन आइंस्टीन के जगह पे हम लोग one mole quanta of a radiation भी ले सकते हैं। ठीक है, तो ये होता है आइंस्टीन का रिलेशन क्वांटा से। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट इसमें टॉपिक है procedure of determining a Quantum Yield of a photochemical reactor. जो फोटोकेमिकल रिएक्टर होते हैं उसमें जो है किस प्रोसेस के द्वारा जो है Quantum Yield जो है वो ज्ञात किया जाता है उसको। तो इसमें बताया जाता है the choose of choice of a light source. सबसे पहले तो हमको जो है लाइट सोर्स चॉइस करना है, then filter choice करना है, रिएक्टर सेल्स चॉइस करना है, then है detector depends upon the wavelength range used for a photochemical reaction. तो कहने का मतलब क्या है, किसी अगर हम फोटोकेमिकल रिएक्शन है या रिएक्टर है उसके लिए सबसे पहले हमको जो है उसका सोर्स का सोर्स को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन सा सोर्स लिया जा रहा है, उसमें फ़िल्टर कौन सा सेट किया गया है, उसमें रिएक्टर सेल जो है वो कौन सा होता है, then उसमें डिटेक्टर जो है वो किस वेवलेंथ का है। तो इस बेसिस पर जो है हम लोग इसका वेवलेंथ के वेवलेंथ का जो रेंज होता है उसके बेसिस पर जो है हम लोग इसका डिटर Quantum Yield डिटर्मिनेशन जो है आसानी से कर सकते हैं। इसमें आगे देखें तो आगे बताता है first keep the reactions vessels empty. सबसे पहले जो रिएक्शन वेसल्स होता है उसको इम्प्टी रखते हैं and allow to light to pass through it, और उसमें फिर क्या करते हैं तो उसको जो है लाइट के पास होने के लिए अलाउ करते हैं। Then determine the light intensity, और उसके बाद जो है उसकी लाइट की इंटेंसिटी को पहले हम लोग ज्ञात कर लेते हैं। तो पहला प्रोसेस है कि जो एम्प्टी वेसल्स होता है, रिएक्शन वेसल्स एम्प्टी जो होता है उसको जो है हम लाइट पास होने के लिए अलाउ करेंगे, और अलाउ करने के बाद जो है लाइट जैसे उसमें पास होगा उसकी इंटेंसिटी हम लोग ज्ञात कर लेते हैं। Then उसके बाद सेकेंड प्रोसेस में देखें तो दूसरा प्रोसेस क्या करते हैं तो now fill reaction vessels, अब उसमें जो है रिएक्शन वेसल्स को फिल कर देते हैं। Fill reaction vessels with a reaction mixture, मतलब जिसका रिएक्शन कराना है या जिसमें रिएक्शन हो रहा है या फोटोकेमिकल जो रिएक्शन है उसको जो है अब उस रिएक्शन वेसल्स में जो है हम लोग डाल देते हैं। Allow to light to pass through, और उस पर जो है अलाउ करते हैं लाइट को पास होने के लिए। It for a known time, और पर्टिकुलर टाइम के लिए, मतलब जितना टाइम के लिए उसको देखें तो कुछ मतलब एक पर्टिकुलर निश्चित टाइम के लिए जो है वहाँ पे हम लोग लाइट को पास कराते हैं। एंड रिकॉर्ड द इंटेंसिटी, और उसके इंटेंसिटी को रिकॉर्ड कर लेते हैं। आप रिसीव्ड लाइट, जो उसमें जो रिसीव्ड लाइट जो होता है उसकी पर्टिकुलर इंटेंसिटी को क्या कर लेते हैं, रिकॉर्ड कर लेते हैं। अब ये तो हो गया दोनों चीज़। पहले क्या हुआ तो नॉर्मल लाइट की इंटेंसिटी ज्ञात कर लिए, then अब वहाँ पे रिएक्शन मिक्सचर डाले हैं, उस रिएक्शन मिक्सचर की इंटेंसिटी ज्ञात कर लिए। Then अब क्या करते हैं तो उसमें जो है the difference between a two reading will give the amount of energy absorbed by the reaction system under examination. अब इसमें क्या करते हैं तो जो एग्जामिनेशन हम किए दोनों चीज़ का, जब इम्प्टी वेसल रखे थे तब और रिएक्शन मिक्सचर रखे थे तब, दोनों के बीच का जो इंटेंसिटी है उन इंटेंसिटी के बीच का जो अमाउंट है, अमाउंट ऑफ एब्जॉर्प्शन है, उसको जो है हम लोग यहाँ पे एग्जामिन कर लेते हैं। Then analyse the contents of a reaction mixture, और उसमें रिएक्शन मिक्सचर को एनालाइज कर लेते हैं। Then now apply the following equation and put value to get a quantum efficiency. और उसके बाद क्या करते हैं तो जो पहले हम लोग इक्वेशन पढ़े उस इक्वेशन को जो है उस इक्वेशन के बेसिस पर जो ऑब्जर्व किया हुआ जो डाटा है उनको एनालाइज जो की करके हम लोग जो कंटेंट्स लाए हैं उन कंटेंट्स को जो है उस पर रख देते हैं और रख करके वहाँ पे इसका इक्वेशन का सॉल्यूशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखें तो इसका जो इक्वेशन हम लोग लिए थे वो क्या है तो number of molecules reacting In given time divided by number of quantum absorbed in the same time. मतलब जिस टाइम पर जितना मॉलिक्यूल रिएक्टिंग रिएक्ट हुआ है और उस टाइम पर कितना क्वांटा जो है वो एब्जॉर्ब हुआ है, इसको एक दूसरे से डिवाइड कर देते हैं, यहाँ पे उनका वैल्यू रख देते हैं। वैल्यू रखने पर और हल करने पर यहाँ पे हमको जो है ये फाई का वैल्यू जो है प्राप्त हो जाता है और यही हमारा जो है क्वांटम इफिशियंसी होता है या फिर Quantum Yield जो है यहाँ से हमको प्राप्त हो जाता है। आगे देखें, आगे डिस्कशन बोलता है कि the Quantum Yield of a photochemical reaction are important. यहाँ पे जो फोटोकेमिकल रिएक्शन के लिए जो Quantum Yield प्राप्त हुआ है वह इम्पोर्टेंट होता है because they inform use of a path by which the electrically excited molecules disposes of its energy. हम्म। क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि वह कि जो एक्साइटेड जो इलेक्ट्रिकली रूप से जो एक्साइट हुआ है, जिस पाथ से हुआ है, उस मॉलिक्यूल्स की हमको जो है वहाँ पे ऑफ एनर्जी, मतलब उसकी ऑफ इट्स एनर्जी, उसकी एनर्जी जो है हम यहाँ से ज्ञात कर सकते हैं। इसलिए जो है वह क्या करता है तो सॉरी, इसलिए जो है Quantum Yield जो है वह किसी भी रिएक्शन के लिए जो है या उस रिएक्शन पाथ के लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आगे देखें, the primary Quantum Yield of a photochemical transformation may be different from overall or measured Quantum Yield. अब इसमें क्या होता है तो जो प्राइमरी Quantum Yield हम ज्ञात किए हैं फोटोकेमिकल जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है उसके, उस, उसके लिए, वह जो मेजर ओवरऑल के लिए हम लोग जो मेजर Quantum Yield जो मेजर करेंगे उससे वह डिफरेंट होगा। क्यों डिफरेंट होगा? तो प्राइमरी के केस में जो है स्टार्टिंग केमिकल जो ट्रांसफॉर्मेशन है उसके बेसिस पर दिया गया है। Then complete रूप से ओवरऑल के लिए देखेंगे तो धीरे धीरे क्या होगा तो रिएक्टिंग जो मॉलिक्यूल्स है उनकी जो संख्या है वो कम होती चलेगी और कम होती चलेगी तो होगा क्या, तो ये वहाँ पे जो एब्जॉर्ब क्वांटा है वो भी कम होते चलेगा। तो इसलिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो प्राइमरी Quantum Yield होता है फोटोकेमिकल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए वह डिफरेंट आता है किसके लिए, किससे, तो वह ओवरऑल या फिर मेजर्ड जो Quantum Yield प्राप्त होता है उससे जो है बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहता है। आगे देखें, Quantum Yield varies from a factor to resolve millions. और यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो प्राइमरी Quantum Yield जो है और ओवरऑल या फिर मेजर्ड जो Quantum Yield है उसमें जो वे, वेरिएशन है वह वेरिएशन कई फैक्टर के बेसिस पर जो है मिलियंस में अंतर पाया जाता है बोल रहे हैं। तो इस बेसिस पर जो है हमको यहाँ पे ये Quantum Yield जो है ओवरऑल Quantum Yield और जो प्राइमरी Quantum Yield है वह दोनों जो है वह डिफरेंट डिफरेंट प्राप्त होते हैं।
आगे देखते हैं, नेक्स्ट है इसका। तो नेक्स्ट है इसका reasons for a low quantum yield. Low quantum yield प्राप्त होने का कारण क्या है, तो इसके बारे में देखते हैं। तो ये है deactivation of a photo excite species therefore chemical transformation. क्या होता है तो ये फोटोकेमिकल जो फोटो एक्साइटेड स्पेसीज के पहले केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन अगर हो जाता है तो उसके कारण से जो Quantum Yield है वह कम प्राप्त होता है। मतलब डीएक्टिवेशन अगर क्या हो जाता है, केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन के पहले डीएक्टिवेशन हो जाता है तो उस कंडीशन में हमको जो लो जो Quantum Yield है वह लो अमाउंट में प्राप्त होता है। दूसरा देखें तो दूसरा है रिकॉम्बिनेशन ऑफ फ्रेगमेंट्स इंटरमीडिएट्स। अब उसमें क्या होता है तो जो री रिएक्शन जो होते रहेगा उसमें जो इंटरमीडिएट हैं, इंटरमीडिएट के जो फ्रेगमेंट होते हैं अलग-अलग, अगर वह रिकॉम्बाइंड हो जाए, रिकम्बाइंड हो जाएगा तो उसके कारण भी क्या हो जाएगा, तो उसके कारण भी जो Quantum Yield जो है उसका अमाउंट जो है वह हमको कम प्राप्त होगा। इसके आगे देखें तो inter or a intramolecular energy transfer, यहाँ पे इंटर और इंट्रामोलिकुलर जो एनर्जी होता है उस पर भी यह Quantum Yield जो है वह डिपेंड करता है। अगर इंटर है तो कम हो सकता है या इंट्रा है तो एनर्जी ट्रांसफ़र जो है वो कम या ज़्यादा हो सकता है। तो इस बेसिस पे हम बता सकते हैं कि यह जो तीन कारण हैं, इन तीनों के कारण के कारण के कारण से लो Quantum Yield जो है वह किसी भी फोटोकेमिकल रिएक्शन के लिए प्राप्त हो सकता है। अब देखते हैं reasons for a high quantum yield. High quantum yield जो प्राप्त होता है उसका क्या कारण होता है, तो इसमें दो कारण दिए हुए हैं। पहला दिया हुआ है the photo fragmented radicals by primary process initiated chain reaction. अब इसमें क्या बोल रहा है तो जो फोटो फ्रेगमेंट्स जो रेडिकल्स अगर प्राप्त हो रहे हैं किसी केमिकल रिएक्शन में या फोटोकेमिकल रिएक्शन में, तो वहाँ पे क्या होता है तो यह जो प्राइमरी प्रोसेस है उसी में क्या हो जाता है तो इनिशिएशन होता है उसका, और इनिशिएशन होने के कारण से वह चेन रिएक्शन शुरू कर देगा, और चेन रिएक्शन शुरू कर देगा तो चेन रिएक्शन जब तक कि टर्मिनेट नहीं हो जाता तब तक वह रिएक्शन देते ही रहेगा। तो देते ही रहेगा तो क्या होगा, तो पहले वह जो रिएक्टर सॉरी रिएक्टेंट है वह रिएक्टेंट से इंटरमीडिएट बनेगा, इंटरमीडिएट से प्रोडक्ट, then जो प्रोडक्ट रहेंगे वह फिर से वह इंटरमीडिएट में चेंज हो जाएगा, इंटरमीडिएट से वह फिर रिएक्टेंट में चेंज हो जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या होता है तो वह कंटिन्यूअसली क्वांटम एब्जॉर्व करते ही रहेगा और जो है मॉलिक्यूल्स उतने ही संख्या में जो है रिएक्ट होकर के प्रोडक्ट देते रहेंगे, then फिर फिर से वह इंटरमीडिएट में चेंज हो जा रहा है। तो इस कंडीशन में देखें तो ऐसा कंटिन्यूअसली चैन रिएक्शन उत्पन्न हो जाने के कारण से वहाँ पे जो Quantum Yield जो प्राप्त होता है वह यील्ड जो है हाई अमाउंट में प्राप्त होता है। तो ये पहला कारण हो गया, फोटो चैन रिएक्शन शुरू हो जाने के कारण से जो Quantum Yield है वह क्या होता है तो ज़्यादा अमाउंट में प्राप्त होता है, हाई अमाउंट में प्राप्त होता है।
आगे देखें, आगे देखें तो आगे हम इसमें बता सकते हैं दूसरा जो इसका रीज़न है वो, तो दूसरा रीज़न बोलता है कि the formed product initiated an other reaction. अब क्या होता है तो जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है इस रिएक्शन में, फोटोकेमिकल रिएक्शन में, वह क्या हो जाता है तो वह दूसरे रिएक्शन को प्रोसीड कर देता है, दूसरे रिएक्शन जिसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी प्रोसेस। तो सेकेंडरी प्रोसेस का रिएक्शन शुरू कर देता है, तो सेकेंडरी प्रोसेस का रिएक्शन कर दे या फिर नंबर ऑफ थर्मल रिएक्शन या थर्मल रिएक्शन को स्टार्ट कर देगा। तो उसमें क्या होगा, अब देखें कि पहले वाले कंडीशन में क्या हो रहा था कि जो रिएक्टेंट हैं, रिएक्टेंट इंटरमीडिएट में चेंज हो रहा था, इंटरमीडिएट जो है वह प्रोडक्ट में चेंज हो रहा था, तो यहाँ पे रिएक्शन जो है वह ख़त्म हो जा रहा था। लेकिन अब यहाँ पे हो क्या रहा है, तो यहाँ पे देखें तो ये जो रिएक्टेंट है वह इंटरमीडिएट में चेंज हुआ, इंटरमीडिएट से वह प्रोडक्ट में चेंज हो रहा है पहले, तो तब के कंडीशन में Quantum Yield का जो अमाउंट है वो कम प्राप्त हो रहा था। लेकिन अब के केस में क्या हो रहा है, तो जो प्रोडक्ट बन रहा है वह प्रोडक्ट या तो वह सेकेंडरी रिएक्शन दे देता है, सेकेंडरी रिएक्शन दे करके वह प्रोडक्ट फिर से दूसरा प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर ले, या फिर दूसरा या, या थर्मल रिएक्शन उत्पन्न कर देता है। तो इन दोनों कंडीशन से क्या हो गया, तो यहाँ पे रिएक्टिंग मॉलिक्यूल की संख्या भी बढ़ गई समझ लें, और जो है क्वांटम जो क्वांटा जो एब्जॉर्ब हो रहा है उसकी भी संख्या बढ़ गई। तो इस बेसिस पे हम फाइनली ये रिलेशन दे सकते हैं कि इसकी जो Quantum Yield है वह सेकेंडरी रिएक्शन चालू हो जाने के कारण से या फिर थर्मल रिएक्शन चालू हो जाने के कारण से इसकी जो संख्या है वह सॉरी इसकी जो Quantum Yield का अमाउंट है वह हाई हो जाता है। तो ये मुख्य दो रीज़न हैं जिसके द्वारा जो है हमको हाई Quantum Yield जो है वो प्राप्त होता है। आगे देखते हैं high Quantum Yield and low Quantum Yield क्या होते हैं। तो इसके बारे में बताया जा रहा है कि for a several photochemical reaction the high Quantum Yield is ten to the power six and low Quantum Yield is ten to the power minus two. तो देखिए यहाँ पे अंतर बहुत ज़्यादा है कि हाई Quantum Yield जो हमको प्राप्त होता है वो कितने का प्राप्त होता है, तो ten to the power six प्राप्त हो रहा है, ठीक है। और लो Quantum Yield जो है वह देखें कितना है, तो ten to the power minus two प्राप्त हो रहा है। तो हाई Quantum Yield और लो Quantum Yield में इतने मिलियंस का भी अंतर जो है, मिलियंस ही बिलियंस का भी अंतर जो है वो देखने को मिलता है। इसी में आगे देखते हैं प्राइमरी प्रोसेस। तो प्राइमरी प्रोसेस में बोल रहा है कि in primary process one molecule absorb only a one quantum of a radiation and get excite. अब इसमें प्राइमरी प्रोसेस हम किसको बोलते हैं, तो उसमें बताता है कि अगर एक मॉलिक्यूल्स के द्वारा एक ही क्वांटम रेडिएशन का एक क्वांटा क्वांटम एब्जॉर्ब करके एक्साइट अगर होता है तो इसको हम लोग जो है प्राइमरी प्रोसेस कहते हैं। जबकि यहाँ पे सेकंड देखें तो सेकंड है ये किस प्रकार से रिएक्शन को देख सकते हैं, तो ये देखें इसको रिएक्शन बता सकते हैं। The molecules will be absorb May get dissociate into atoms or a ratio. रे, हाँ रेशियो। तो इसमें क्या होता है, तो इसमें बता रहा है जैसे ये ए बी कोई रिएक्टेंट है, यह क्या करेगा, एक, एक क्वांटा जो है वो एब्जॉर्व करके वह क्या देता है, तो वह ये प्रोडक्ट फॉर्म करेगा, एक्टिवेटेड प्रोडक्ट है ये, या इंटरमीडिएट भी इसको बोल सकते हैं, इसका फॉर्म करता है। तो ये फॉर्म होगा, तो इसमें क्या हो गया, तो प्राइमरी प्रोसेस है, तो इसमें एक से सिर्फ और सिर्फ एक ही प्राप्त होगा। Then आगे देखते हैं सेकेंडरी प्रोसेस। तो सेकेंडरी प्रोसेस में क्या होता है, सेकेंडरी प्रोसेस किसको बोलेंगे, तो सेकेंडरी प्रोसेस में बताया जाता है कि after primary process the excited molecules में आर may initiate a chain reaction. अगर यहाँ पे प्राइमरी प्रोसेस कंप्लीट हो गया और वहाँ पे जो एक्साइटेड जो मॉलिक्यूल्स बना है वह एक्साइटेड मॉलिक्यूल अगर चेन रिएक्शन को इनिशिएट कर दे, चेन रिएक्शन इनिशिएट कर दे कहने का मतलब हुआ रिएक्शन और आगे बढ़ता ही रहे, तो ऐसे प्रोसेस को ही हम सेकेंडरी प्रोसेस कहते हैं। तो फाइनली हमको पता चल गया कि प्राइमरी रिएक्शन का जो, अ, एक्साइटेड जो, अ, मॉलिक्यूल्स होगा, अगर वह चेन रिएक्शन को इनिशिएट कर देता है और इनिशिएट करके वह रिएक्शन जो है फर्दर आगे चलता ही रहेगा, तो ऐसे प्रोसेस को हम सेकेंडरी प्रोसेस कहते हैं। ठीक है, आगे इसी का एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। Explanation, when the excited state of a molecules is a, quite stable. तो क्यूट स्टेबल देखते हैं इसमें तो क्या है, जब एक्साइटेड जो स्टेट है, excited state of the molecules is a quite stable, तो अगर एक्साइटेड मॉलिक्यूल अगर क्यूट स्टेबल है तो क्या होगा, तो the excited molecules में collides with another molecules it molecules in the ground state and both may get decomposed in a higher quantum yield of the reaction. तो इसमें बता रहा है कि अगर, अ, जो एक्साइटेड जो मॉलिक्यूल्स हैं अगर वह स्टेबल हो, स्टेबल हो तब वह क्या होगा, तो वह प्राइमरी प्रोसेस करके ही छूट जाएगा। लेकिन अगर वह स्टेबल नहीं है, नहीं है तो वह क्या करता है, तो ये देखें तो ये जो एक्साइटेड मॉलिक्यूल है यह प्राइमरी प्रोसेस में प्राप्त जो प्रोडक्ट है उसी को हम बोलते हैं एक्साइटेड मॉलिक्यूल। यह क्या करता है, तो दूसरा जो एन ओ सी एल है इसके साथ कोलाइड हो जाता है और कोलाइड होकर के क्या देता है, तो यह सेकेंडरी प्रोसेस देता है। तो देखें ये फर्दर रिएक्शन करके यहाँ से एक्साइट होकर के सेकेंडरी प्रोसेस का फॉर्म करता है, मतलब जो प्रोडक्ट है वो फॉर्म करेगा। तो इस बेसिस पर हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे सेकेंडरी प्रोसेस अगर आ जाता है तो आ जाने के कारण से जो है हमको क्या मिल रहा है, तो यह, अ, रिएक्शन जो है यहाँ पे, अ, कंप्लीट हो रहा है।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि यह जो है वह क्यूट स्टेबल है, मतलब कंप्लीट रूप से स्टेबल नहीं है, मतलब कुछ मात्रा में स्टेबल है, इसलिए वह इतने में सेकेंडरी प्रोसेस के पहुँचते पहुँचते जो है ख़त्म हो जाते हैं। तो इसके लिए हमको जो है जो Quantum Yield प्राप्त होगा वह Quantum Yield क्या होगा, तो लो अमाउंट में प्राप्त होता है। लेकिन वही चीज़ आगे देखते हैं यहाँ पे, when the excited state of the molecules is above the maximum stability level on the excited state it is self unstable. तो देखें यहाँ पे क्या होता है, अगर जो इनिशिएटेड जो सॉरी जो प्राइमरी प्रोसेस से प्राप्त जो रेडिकल्स होंगे वह रेडिकल अगर क्या होता है स्टेबल ना हो, तो स्टेबल ना हो तो वह क्या करेगा, फर्दर रिएक्शन जो है आगे बढ़ाते रहेगा। तो आगे बढ़ाते रहेगा तो वहाँ पे डिसोसिएशन भी होते रहेगा और जो है अलग से प्रोडक्ट भी बनेंगे, प्रोडक्ट फिर से रिएक्ट करेंगे और चैन रिएक्शन को शुरू कर देंगे। तो चैन रिएक्शन शुरू कर देंगे तो उसके कारण से हमको यहाँ पे क्या मिलेगा, तो हाई Quantum Yield जो है वो प्राप्त होगा। तो वही चीज़ यहाँ पे बताया हुआ है, the excited molecule itself dissociate into a fragments which set up a chain reaction. On account of the chain reaction, a large number of reactants molecules take part in the reaction without absorption of uh, extra protons. अब यहाँ पे बता रहा है कि चेन रिएक्शन शुरू कर देता है, एक्साइटेड जो मॉलिक्यूल्स होंगे वह डिसोसिएट होगा और डिसोसिएट होकर के सेकेंडरी प्रोसेस देगा और सेकेंडरी प्रोसेस दे करके वह चेन रिएक्शन शुरू कर देगा। तो इससे क्या होगा, तो फर्दर जो मॉलिक्यूल होंगे वो उतने ही ज़्यादा मात्रा में पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन वहाँ पे जो एक्स्ट्रा एब्जॉर्प्शन है वो भी वो जो है यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। Then आगे बोलता है the lead of the very high Quantum Yield, इसके कारण से जो Quantum Yield है वह क्या हो जाएगा, तो वह बहुत ज़्यादा प्राप्त होगा ऑफ the reaction, reaction के लिए। इन कुछ एग्जाम एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल बता रहा है कि इन फोटोकेमिकल कॉम्बिनेशन, एक फोटोकेमिकल कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है H two and C L two को एक दूसरे के साथ जब रिएक्ट करते हैं या कंबाइन कराते हैं तब वहाँ से क्लोरीन मॉलिक्यूल रेडिकल्स जो है प्राप्त होता है। तो वही चीज़ आगे बता रहा है कि ये रिएक्शन के थ्रू ये क्लोरीन मॉलिक्यूल है, क्लोरीन मॉलिक्यूल को जब हम फोटो फोटोन देते हैं, फोटोन या फिर क्वांटा देते हैं, तो वह क्या हो जाता है, तो वह एक्साइट हो जाता है। एक्साइट होकर के क्या देता है, तो क्लोरीन मॉलिक्यूल्स दे देता है, रे, क्लोरीन मॉलिक्यूल रेडिकल दे देता है। अब यह क्या होता है, तो मॉलिक्यूल्स फॉर्म में है, यह टूट करके फिर देगा हमको एटॉमिक फॉर्म में रेडिकल्स प्राप्त होगा। तो क्लोरीन के दो रेडिकल्स बन जाते हैं। अब यह क्लोरीन क्या करता है, तो क्लोरीन जो है वह एच टू के साथ में रिएक्ट करता है और पहला मॉलिक्यूल एच सी एल देता है और दूसरा मॉलिक्यूल देखें तो हाइड्रोजन रेडिकल देता है। तो यह जो प्रोसेस है वह सेकेंडरी कहलाता है, ये प्रोसेस पहला वाला प्राइमरी कहलाता है। अब ये प्राइमरी प्रोसेस हो गया, सेकेंडरी प्रोसेस हो गया, इतने में यह रिएक्शन कंप्लीट हो जाना चाहिए। लेकिन यह यहाँ पे जो एक्साइटेड जो मॉलिक्यूल है, जो कि एच प्लस एच रेडिकल, यह एक्साइटेड मॉलिक्यूल क्या करता है तो यह अनस्टेबल नेचर का होता है। अनस्टेबल नेचर का होता है, इसलिए यह आगे और रिएक्शन करने लगता है, मतलब वह फिर से चैन रिएक्शन को इनिशिएट कर देगा। तो यहाँ पे देखें कि यह रेडिकल जो है वह क्लोरीन से रिएक्ट कर लेता है, क्लोरीन मॉलिक्यूल से, और क्या देता है तो एच सी एल देता है, और यहाँ पे सी एल जो रेडिकल है उसको देगा। Then C L क्या करेगा तो एच टू ओ जो मॉलिक्यूल है यही रिएक्शन रिपीट कर जाएगा फिर से। तो ऐसे ही यह रिएक्शन जो है वह बिना टर्मिशन टर्मिनेट हुए जो है चैन रिएक्शन जो है कंटिन्यूअसली आगे बढ़ते रहता है और बढ़ते रहता है। इसी के, के कारण से यहाँ पे जो यहाँ पे जो एक्साइटेड स्टेट जो होता है वह अनस्टेबल होने के कारण से चेन रिएक्शन जो है वह आगे बढ़ते ही रहेगा और बढ़ने के कारण से हमको जो है यहाँ पे हाईएस्ट Quantum Yield जो है वो प्राप्त होता है। यही चीज़ यहाँ पे बताया गया है इस Quantum Yield of a some photochemical reaction. तो कुछ, कुछ जो फोटोकेमिकल रिएक्शन है उनके लिए कुछ फोटो सॉरी Quantum Yield जो है वो बताए गए हैं। जैसे यहाँ पे जब हम क्लोरीन मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का रिएक्शन कराते हैं तब जो है यहाँ पे C L two O two प्राप्त होता है। यह बयालीस सौ एन एम पर जो है एब्जॉर्प्शन शो करता है और इसके लिए Quantum Yield जो है हमको वन प्राप्त होता है। यहीं पे आगे देखें तो एच टू मॉलिक्यूल्स और ओ टू मॉलिक्यूल्स को रिएक्शन कराते हैं तब वह एच टू ओ टू देता है, हाइड्रोजन परऑक्साइड देता है। यह वेवलेंथ देखें तो यह सत्रह सौ दस से सत्रह सौ बीस वेवलेंथ एन एम पर जो है आ, क्या करता है तो एब्जॉर्प्शन शो करेगा और इसके लिए भी हमको Quantum Yield जो है वो एक प्राप्त होता है, वन प्राप्त होता है। आगे देखें तो यहाँ पे two molecules of N O two जो है इसका जब हम रिएक्शन कराते हैं तो टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एन ओ और वन मॉलिक्यूल ऑक्सीजन प्राप्त होता है। यह छत्तीस सौ साठ एन एम पर जो है एब्जॉर्प्शन करता है या इसके लिए वेवलेंथ इतने की आवश्यकता होती है और इसके लिए जो Quantum Yield है वह वन पॉइंट फाइव की होती है। आगे देखें टू एच बी आर जो है वह डिसोसिएट कराते हैं, दो molecules of H B R जो होता है उसके डिसोसिएशन से वन मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन और वन मॉलिक्यूल ऑफ ब्रोमीन प्राप्त होता है। इसका जो इसके लिए जो इसेंशियल जो रेडिएशन होता है वो रेडिएशन का वेवलेंथ दो हज़ार सत्तर से पच्चीस सौ तीस एन एम की आवश्यकता होती है और इसके लिए Quantum Yield जो है वह टू पॉइंट ज़ीरो की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार से टू एच आई जो है वह एच टू एच टू और आई टू में जब चेंज होगा तो उसके लिए भी दो, दो, दो हज़ार सत्तर से अट्ठाईस सौ बीस एन एम की वेवलेंथ की आवश्यकता होती है। इसके लिए भी जो है दक्षता जो है सॉरी हाँ दक्षता हिंदी में बोला जाता है उसको। तो Quantum Yield जो है उसके लिए दो प्राप्त होता है, टू प्राप्त होता है। इसके साथ साथ क्लोरीन और कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड का जब रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ से सी ओ सी एल टू प्राप्त होता है। इसके लिए आवश्यक जो वेवलेंथ है वह चार हज़ार से तिरालीस सौ साठ एन एम की आवश्यकता होती है। और यहाँ पे जो Quantum Yield है वो देखें धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, ten to the power three प्राप्त होता है। इसके बाद देखें क्लोरीन का जब क्लोरीन मॉलिक्यूल जब हाइड्रोजन मॉलिक्यूल से रिएक्ट करके टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एच देता है तो उसके लिए भी हमको जो है चार हज़ार से तिरालीस सौ साठ एन एम की वेवलेंथ की आवश्यकता होती है। और इसके लिए देखें तो इसके लिए ten to the power four जो Quantum Yield है वो प्राप्त होता है। इसी प्रकार से आगे बताया हुआ है कि अमोनिया का डिसोसिएशन करते हैं तो तुम दो मॉलिक्यूल्स ऑफ अमोनिया का डिसोसिएशन से वन मॉलिक्यूल ऑफ नाइट्रोजन और three molecules of hydrogen gas remove होता है। और इसे के लिए जो है 2100 वेवलेंथ की आवश्यकता होती है और इसके लिए जो Quantum Yield है वह 0.25 प्राप्त होता है। इसी प्रकार से मेथिल आयोडाइड है, मेथिल आयोडाइड का टू मॉलिक्यूल्स का जब हम डिसोसिएशन करते हैं तब हमको वहाँ से वन मॉलिक्यूल ऑफ एथेन और वन मॉलिक्यूल ऑफ आयोडीन प्राप्त होता है, जिसमें जिसके लिए देखें तो बीस बीस से लेकर के इक्कीस सौ वेवलेंथ की आवश्यकता होती है और इसके लिए Quantum Yield जो है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन प्राप्त होता है। इसी प्रकार से जब टू मॉलिक्यूल्स आप एल्किल ब्रोमाइड का रिएक्शन कराते हैं या डिसोसिएशन कराते हैं तो वहाँ से भी हमको वन मॉलिक्यूल ऑफ एथेन प्राप्त होता है और वन मॉलिक्यूल्स ऑफ ब्रोमीन जो है प्राप्त होगा। इसके लिए आवश्यक जो वेवलेंथ है वह पच्चीस तीस या पच्चीस सौ तीस वेवलेंथ की आवश्यकता होती है और इसके लिए जो Quantum Yield है वह ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन प्राप्त होता है। तो इस बेसिस पे हम लोग बता सकते हैं कि किसके लिए Quantum Yield sorry zero point zero zero four प्राप्त होता है। तो इस बेसिस पे हम बता सकते हैं कि ये इसमें जो ऊपर यहाँ से ऊपर जो हैं ये हाई Quantum Yield वाले हैं, then ये वाले जो हैं ये लो Quantum Yield वाले होते हैं। तो इस प्रकार से हमको हाई Quantum Yield और लो Quantum Yield जो है वो इन बेसिस पर प्राप्त होता है। आगे देखें, इसमें नेक्स्ट टॉपिक है experimental determination of a Quantum Yield. तो एक्सपेरिमेंट के थ्रू कैसे हम लोग Quantum Yield का डिटर्मिनेशन करते हैं इसके बारे में इसमें देखते हैं इसका डिस्कशन। तो डिस्कशन में बताया जाता है कि Quantum Yield of a photochemical reaction gives a valuable information. तो Quantum Yield जो है वह किसी भी फोटोकेमिकल रिएक्शन के लिए वैल्यूएबल जो है इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है about the mechanism of a photochemical reaction. उसके मैकेनिज्म फोटोकेमिकल रिएक्शन के मैकेनिज्म के आधार पर। आगे देखते हैं, in order of the determine quantum yield of a photochemical reaction it is essential to measure. अब इसमें बोल रहा है कि अगर Quantum Yield का हमको ऑर्डर डिटरमाइन करना है किसी भी फोटोकेमिकल रिएक्शन के लिए, तो ये जो दो पॉइंट हैं यह इसेंशियल होता है उसको मेजर करना। तो इसमें पहला पॉइंट है नंबर ऑफ मोल्स रिएक्टिंग, मतलब उस फोटोकेमिकल रिएक्शन में कितने नंबर्स मोल, कितने numbers moles reacting molecule involve हुए हैं, इसको मेजर करना सबसे पहले आवश्यक है। दूसरा देखते हैं कि इसके लिए आवश्यक होता है दूसरा तो नंबर ऑफ आइंस्टीन एब्जॉर्ब्ड, मतलब उन मॉलिक्यूल्स के द्वारा कितने नंबर्स के आइंस्टीन मॉलिक्यूल्स या सॉरी आइंस्टीन, कितने आइंस्टीन एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब हुआ है, उसको जो है मेजर करना आवश्यक होता है। तो इन दोनों को ऑब्जर्व कर लेते हैं। ऑब्जर्व करने पर जो है हमको यहाँ से आगे जो है यह सेटअप देखने को मिलता है, सेटअप कर सकते हैं। तो इसमें देखते हैं experimental setup for the determination of a quantum yield of a photochemical reaction is as a follows. तो ये फॉलोज तरीके से हम लोग जो है इसके एक्सपेरिमेंटल जो सेटअप है उसको जो है हम लोग सेटअप करते हैं। इसमें देखें तो यहाँ पे डायग्राम के थ्रू बताया हुआ है कि इसके लिए हम लोग इस प्रकार का इन इन जो इंस्ट्रूमेंट है, ये तो कंप्लीट है कि इंस्ट्रूमेंट होता है, लेकिन इसमें क्या-क्या पार्ट्स लगे रहते हैं उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो इसमें देखते हैं सबसे पहले तो हमको सोर्स चाहिए रहेगा एक पर्टिकुलर वेवलेंथ का, ठीक है, जिसको जो है हम लोग स्लिट के माध्यम से उसको जो है इनिशिएट करेंगे, इधर गुजारेंगे। और उसके बाद है कि इसको जो सोर्स से जो जितने पर्टिकुलर वेवलेंथ का जो लाइट है वह इस लेंस के माध्यम से क्या होगा तो उसको जो है एकत्रित करके जो है लेंस क्या करेगा तो जो बिखरा हुआ लाइट रहेगा उसको जो है एक, एक मोनोक्रोमेट के रूप में जो है, मोनोक्रोमेटिक लाइट के रूप में जो है वह क्या करेगा, एक जगह फोकस करेगा। फोकस करने के बाद जो है ये लेंस के माध्यम से वह क्या हो जाएगा तो वह, वह जो है ये जो इधर से बिखरा हुआ लाइट था वो सीधा सीधा इस पर आएगा। अब सीधा सीधा आएगा उसको जो है मोनोक्रोमेटर के द्वारा जो है उसको मोनोक्रोमेटिक लाइट में जो है चेंज किया जाता है। तो मोनोक्रोमेटिक लाइट जिसमें सिर्फ एक ही वाइब्रेशन उपस्थित हो उसको हम लोग बोलते हैं मोनोक्रोमेटिक लाइट। तो इसमें सिर्फ एक ही, एक ही दिशा में जो है या एक ही डायमेंशन में इसका वाइब्रेशन होता है। तो ये मोनोक्रोमेटिक लाइट में इसको चेंज कर दिया जाएगा। Then उसके बाद क्या होगा तो जो रिएक्टिंग वेसल्स है, तो रिएक्टिंग वेसल्स है हमारा ये, अब इस रिएक्टिंग वेसल्स पर जो है उस मोनोक्रोमेटिक लाइट को जो है गुजारा जाएगा। अब मोनोक्रोमेटिक लाइट को जैसे ही उस पर गुजारेंगे क्या होगा कि इस रिएक्टिंग वेसल्स में उपस्थित जो रिएक्टिंग मिक्सचर होंगे उसके द्वारा उन लाइट को जो है फोटान के रूप में या क्वांटा के रूप में या फिर आइंस्टीन के रूप में। अगर मोल ले रहे हैं तो आइंस्टीन में हम लोग कैलकुलेट करेंगे। अगर नंबर्स आप रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स ले रहे हैं तो उसको फोटो क्वांटा के रूप में हम लोग ऑब्जर्व करेंगे। तो क्या होगा, तो इस कितना क्वांटा एब्जॉर्व किया इस चीज़ को यहाँ पे हम लोग इसमें देख सकते हैं। Then वह वह कि कौन बताएगा कि कितना एब्जॉर्ब हुआ, उसमें ये जो है यहाँ पे जो लाइट यहाँ से पास होकर के जो निकलेगा वह होगा रेडिएटिंग लाइट या आ, हाँ रेडिएटिंग लाइट जो यहाँ पे एब्जॉर्ब हुआ, उसके बाद जो बचा हुआ लाइट होगा उसका यहाँ पे डिटेक्टर के द्वारा हम लोग एब्जॉर्ब को इंटेंसिटी को, कितने इंटेंसिटी का कितना फोटोन एब्जॉर्ब हुआ, इस चीज़ को इस डिटेक्टर के द्वारा जो है मेज़र कर लिया जाता है। तो इसमें यही सेटअप है जिसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, तो एक्सपेरिमेंट के थ्रू जो है इसके लिए लाइट को सॉरी इसमें Quantum Yield एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम लोग ज्ञात कर सकते हैं कि कितने मॉलिक्यूल्स के द्वारा कितना क्वांटम जो है, कितना क्वांटा एब्जॉर्ब किया गया, इस चीज़ को जो है यहाँ पे हम लोग रिकॉर्ड करके देख सकते हैं। तो इससे हमको Quantum Yield जो है प्राप्त हो जाएगा। अब इसमें आगे देखें कि इसमें जो लाइट सोर्स है वो क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, इसके बारे में बताया हुआ है। तो for a UV radiation region of electromagnetic radiation sunlight arc lamp, sodium arc lamp जिसको यूज़ कर सकते हैं, या तो सनलाइट का यूज़ करेंगे या आर्क लैम्प यूज़ करेंगे या सोडियम आर्क लैम्प यूज़ करेंगे। उसके बाद है मरकरी वेपर लैम्प का भी यूज़ कर सकते हैं या discharge tube etcetera are used. तो यहाँ पे लाइट सोर्स के लिए हम लोग जो है सनलाइट का सोर्स ले सकते हैं या सोडियम आर्क लैम्प ले सकते हैं, मरकरी वेपर लैम्प ले सकते हैं या डिस्चार्ज ट्यूब का यूज़ करके हम लोग यहाँ पे सोर्स का क्रिएट कर सकते हैं, यूज्ड कर सकते हैं। And used according to the wavelength range needed for experiment photochemical reaction. और इसका जो रेंज है उसको हमको ऐसा सेट करके रखना पड़ेगा, उस वेवलेंथ के रेंज पर लेना पड़ेगा जिस वेवलेंथ पर वह फोटोकेमिकल रिएक्शन जो है वह एग्जामिन किया जा सके। तो इस बेसिस पर उसको हमको सेलेक्ट करना है, उसके वेवलेंथ के बेसिस पर। आगे देखें तो आगे इसमें बता सकते हैं हम लोग, इसमें मोनोक्रोमेटर जो है वो क्या होता है। तो मोनोक्रोमेटर में बताया हुआ है कि monochromator works as a filter for a radiation source. Red जो सोर्स से आया हुआ जो रेडिएशन है उसको फिल्टर करने का काम करता है। When light for for a source is passed through the lens and allow to pass through it, it will absorb all the undressed undressed wavelength and termin and transmit light define wavelength. हाँ, अब इसमें क्या होता है, तो जो सोर्स से आया हुआ लाइट है वो जो कि लेंस के थ्रू जो है मोनोक्रोमेटर पर पड़ता है, वह मोनोक्रोमेटर उस सोर्स से आए हुए लाइट का क्या करेगा, तो उसके जो है एक पर्टिकुलर वेवलेंथ को ही जी एक पर्टिकुलर वाइब्रेशन का जो लाइट होगा उसी को ही अपने में से जो है ट्रांसमिट होने देगा। अ, मतलब डिफाइंड एक डेफिनेट जो वेवलेंथ का लाइट होगा उसी को ही वह क्या करेगा तो अपने में से होकर के जाने देगा। Chrom monochromator are a generally made of a gelatin, और मोनोक्रोमेटर जो है वह जिलेटिन का बना होता है या फिर कलरलेस ग्लास का बना होता है या फिर वह ट्रांसपेरेंट जो प्लेट्स होते हैं उनका यूज़ किया जाता है। ट्रांसप्ले, transparent plate with metal, metal का जो ट्रांसपेरेंट प्लेट होगा उसका यूज़ किया जाता है। Film of a, suitable thickness, और उसका जो थिकनेस है वह क्या होता है तो वह एक सूटेबल थिकनेस का होता है। आगे देखते हैं तो रिएक्शन सेल, आगे रिएक्शन सेल या फिर जो हम लोग यूज़ करते हैं रिएक्शन वेसल्स, वो क्या होता है तो it is a suitable size, यह एक सूटेबल साइज का, अ, वेसल्स होता है। Made generally of a glass, यह ग्लास का बना होता है या फिर क्वार्ट्ज का बना होता है, with optical place window for free, free exit. और इसमें क्या होता है तो इसमें जो है ऑप्टिकल प्लेस का यह विंडो इसमें लगे रहते हैं, जिसमें क्या हो सकता है तो लाइट जो है आसानी से वहाँ से फ्रीली एक्साइट, एग्जिट हो सकता है। Entrance of a light radiation, मतलब एग्जिट और इंट्रेंस दोनों उसमें आसानी से हो सकता है, ऐसा उसमें ऑप्टिकल विंडो जो है वो लगे होते हैं। इसी को ही हम बोलते हैं रिएक्शन सेल। अब इसमें रिएक्शन सेल्स कंटेंट्स और रिएक्शन मिक्सचर, और क्या होता है तो रिएक्शन सेल्स में जो है हम लोग रिएक्शन मिक्सचर को ऐड करके रखते हैं, मतलब उसमें डालते हैं। And its material is a inert towards chosen wavelength range, और इस मिक्सचर में जो फोटोकेमिकल रिएक्शन होता है उसी के बेसिस पर ही एक पर्टिकुलर वेवलेंथ का ही वेव, वेवलेंथ रेंज का ही जो लाइट है उसको जो है उसमें गुजारा जाता है। तो ये होता है हमारा रिएक्शन सेल्स कैसे रहता है, किसका बना होता है, इसके बारे में हम लोग देखें। अब अगला है इसमें डिटेक्टर। तो डिटेक्टर के बारे में बताया जाता है कि it is used for a determining the intensity of a light coming whether from the reaction mixture placed or not. हाँ, तो यहाँ पे क्या होता है, डिटेक्टर एक ऐसा, अ, ऐसा यूनिट होता है जिसमें जो इनकमिंग लाइट है, मतलब जो, जो लाइट रिएक्शन मिक्सचर से अगर रखा है तब उससे, उससे एब्जॉर्ब होकर के आने वाले लाइट को, या फिर अगर रिएक्शन मिक्सचर नहीं है तो डायरेक्ट आने वाले लाइट को यह क्या करता है तो उसके इंटेंसिटी को डिटरमाइन करने का काम करता है। आगे इसमें बताया जाता है कि देन इसमें बताया जाता है कि the difference of a those two measured intensities, मतलब जब वहाँ पे मिक्सचर रखे हैं तब, तब जो जो लाइट आ रहा है उसकी इंटेंसिटी, और जब उसमें मिक्सचर नहीं है, एम्प्टी है, तो वो वाला लाइट का जो इंटेंसिटीज़ है, इन दोनों इंटेंसिटी को वह क्या करता है तो मेज़र करता है दोनों इंटेंसिटीज़ को। These are a number of detectors available, और यह जितने नंबर्स के जो कमर्शियली यूज्ड होते हैं डिटेक्टर, उसके बेसिस पर देखा जाता है। Then based on the wavelength range, और यह जो है कई प्रकार के जो डिटेक्टर हैं उनका यूज़ किया जाता है जो कि कमर्शियली यूज़ किए जाते हैं, तो वह बेस्ड होता है उसके वेवलेंथ के बेसिस पर। तो वह क्या करता है, तो दोनों वेव इंटेंसिटी के बीच में वह डिफरेंस को बताता है और वह डिफरेंस के बेसिस पर हम लोग उसका Quantum Yield जो है वह एब्जॉर्ब, ऑब्जर्व करते हैं। आगे देखें तो इसमें a detail description of a detector is given under the handling actinometry. हाँ, यहाँ पे जो डिटेक्टर का जो कंप्लीट रूप से हैंडलिंग करने का जो तरीका है उसको एक्टिनोमेट्री, एक्टिनोमेट्री जो एक सब्जेक्ट होता है उसके बेसिस पर हम लोग जो है इसका स्टडी करते हैं। इसमें आगे बोलता है an actinometer is a chemical or a physical device that measured the total amount of incident radiation. तो एक्टिनोमेट्री जो है यह क्या होता है, तो एक केमिकल या फिजिकल डिवाइस होता है, केमिकल को नापने का या फिजिकल रूप से उसको नापने का डिवाइस होता है, जिसके द्वारा जो है total amount of incident radiation को ऑब्जर्व किया जाता है। तो इस बेसिस पर जो है हम लोग Quantum Yield जो है उसका डिटेक्शन करते हैं एक्सपेरिमेंटल के थ्रू। नेक्स्ट देखते हैं इसमें रेफरेंस। तो रेफरेंस में बताया जा रहा है कि यह लिया गया है photochemistry and pericyclic reaction, जो विनय प्रभा शर्मा का जो बुक है photochemistry and pericycle reaction करके, उसमें यह दिया गया है। इसके बाद है फोटोकेमिकल, photochemistry अलका एल गुप्ता का जो बुक है उससे यह लिया गया है। और साथ ही साथ एक और बुक है इसमें पेरिसाइकिल रिएक्शन का, जगदम्बा सिंह एंड जया सिंह का, उस बुक में भी जो है यह photochemistry के जो टॉपिक हैं वो दिए गए हैं। तो इस प्रकार से हम लोग जो है Quantum Yield का स्टडी करेंगे और आप इन बुकों का प्रीफर करके जो है इसके बारे में और स्टडी कर सकते हैं। Thank you to all of you.